दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सिद्ध कुंजिका स्त्रोत के बारे में। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत के पाठ से क्या दुर्गा सप्तशती के पाठ के फल की प्राप्ति होती है? सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ कितनी बार करा जाना चाहिए? सिद्ध कुंजिका स्त्रोत क्या है और इसका पाठ क्यों करते हैं? इस तरह के कई सारे जो सवाल हैं सभी के जवाब और पाठ करने की विधि, किस तरह से पाठ करते हैं, ये मैं आपको करके दिखाऊंगी। तो नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल Neeta Vikram में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों, ये बताने के लिए हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में जय माता रानी लिखिए, माता रानी का जयकारा लगाइए। साथ ही साथ अपने ईष्ट गुरुदेव भगवान माता पिता का नाम भी लिखिए और अपने जीवन के लक्ष्य और अपने जीवन में सकारात्मकता हमेशा बना के रखिए। जो भी मेरे भाई बहन जय माता रानी लिखते हैं उन सबको कोटि कोटि धन्यवाद देती हूँ दोस्तों। बहुत खुशी होती है आप मेरी बातें पसंद करते हैं, आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं और आप मुझे जय माता रानी लिख के कमेंट करते हैं। अगर आज दोस्तों आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। निःशुल्क है, फ्री है दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा इसी तरह के वीडियोस देखते रहने के लिए। और आज का वीडियो पसंद आएगा तो इसे लाइक करिए, कमेंट करके मुझे बताइए वीडियो आपको कैसा लग रहा है। दुर्गा सप्तशती में दोस्तों सिद्ध कुंजिका स्त्रोत होता है। बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि जो दुर्गा सप्तशती का पाठ होता है उतना ही फल अगर आप सिद्ध कुंजिका स्त्रोत को पढ़ लेते हैं तो उससे होता है। यानी तीन घंटे की पूजा अगर आप तीन मिनट में कर लेते हैं तो सेम फल प्राप्त होता है। अब दोस्तों आप समझ सकते हैं, अगर तीन घंटे की पिक्चर और तीन मिनट का ट्रेलर आप देखेंगे तो क्या सेम चीज़ आपको समझ में आएगी, सेम इफेक्ट मिलेगा? तो दोस्तों ये बात यहाँ पे सही नहीं है, क्योंकि जो दुर्गा सप्तशती है जब आप उसका पाठ करते हैं तो उसके मंत्रों के उच्चारण से आपका ऑरा जिस तरह से प्रभावित होता है, इससे भी होता है, पर उतना ज़्यादा फल नहीं मिलता। तो इसको दोस्तों आप करिए अगर आपके पास समय कम है, आपके पास समय की अब अभाव है। वैसे तो दोस्तों अगर आप navratri में दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है, पर अगर समय का अभाव है आप माता रानी को प्रसन्न करने के लिए इस पाठ को भी कर सकते हैं। पर दोस्तों बराबर फल नहीं मिलता, ये मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर रही हूँ। हाँ, थोड़ा कम ज़्यादा रहता है, पर ऐसा नहीं है। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत अपने आप में बहुत ही शक्तिशाली है। इसका उपयोग करने से भी आपके जीवन में और आपके कार्यों में सिद्धि हो सकती है। वो कैसे होगी मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले आपको बोल के बताती हूँ कि आपको सिद्ध कुंजिका स्त्रोत बोलना कैसे है। आपको एकदम आराम से मध्यम स्वर में अपने घर में जब आप माता रानी का पूजन करें, धूप दीप जलाएं, वहाँ पे माता रानी के लिए सुगंधित पुष्प चढ़ाएं, नैवेद्य अर्पित करें, साफ सफाई से सुबह के समय आसन पर बैठें और फिर माता रानी को प्रणाम करें, उन्हें तिलक करिए, रोली चढ़ाइए, फल इत्यादि का भोग लगाइए और आप उनके सामने सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ शुरू करने से पहले भगवान भोलेनाथ माँ पार्वती का ध्यान करिए।
सिद्ध कुंजिका स्तोत्र शिव वा शृणु देवी प्रवक्ष्यामि कुंजिका स्तोत्रमुत्तमं येन मंत्र प्रभावेन चंडी जापः शुभो भवेत्। न कवचं न अगला स्तोत्रं कीलकं न रहस्यकं न सूक्तं न अपि ध्यानं च न न्यासो न च वाचनं। कुंजिका पाठ मात्रेण दुर्गा पाठफलं लभेत्। अतिगुह्यंत्रं देवी देवनामपि दुर्लभं गोपनीयं प्रयत्नेन स्वयं पार्वती मारणं मोहनं वश्यं स्तंभन उच्चाटनादिकं पाठ मात्रेण संसिद्धेत कुंजिका स्तोत्रमुत्तमम्। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम ग्लौ हूं क्लीं जूं सः ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ज्वल हंग लंग संग छंग फट स्वाहा। नमस्ते रुद्ररूपिणी नमस्ते मधुमर्दनी नमः कैटभार्णी नमस्ते महिषामर्दिनी नमस्ते शुभंत्रे च निशुंभासुरघातिनी जागृतम ही महादेवी जपम सिद्धम कुरुषो में। इंकारी सृष्टि रूपाय हिंकारी प्रतिपालक क्लिंकारी कामरूपिणी बीजरूपे नमोस्तुते। चामुंडा चंडघाती च येकारी वरदायिनी विच्चे च भयदा नित्यम नमस्ते मंत्रूपिणी। धाम धीम धूम धुर्जटे पत्नी बाम भीम बूम बागधेश्वरी क्राम क्रीम क्रूम कालिका देवी शांग शिंग शूम में शुभम कुरु who who हुंकार रूपिणी जम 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 जम्भनादिनी भ्राम भ्रीम भूम भैरवी भद्रे भवानी ते नमो नमः। अंग कंग चंग टंग तंग पंग यंग शंग विंग दुंग इंग विंग हन छंग दिजाग्रम दिजाग्रम तोटे तोटे दीप्तम कुरु कुरु स्वाहा। पाम पीम पूम पार्वती पूर्णा खाम खीम खूम खेचरी तथा सांग सिंह सुम सप्तशत देव्या मंत्र सिद्धम कुरुषो में। इदं तु कुंजिका स्तोत्रं मंत्र जागृति हेतवे अभक्ते नैव दातव्यं गोपितं रक्ष पार्वती। यस्तु कुंजिकया देवी हीनां सप्तशतीं पठेत न तस्य जायते सिद्धरण्ये रोदनं यथा। इति श्री रुद्रयामले गौरतंत्र शिव पार्वती संवादे कुंजिका स्तोत्रम संपूर्णम। ओम तत्सत। इस तरह से दोस्तों सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ आपको मध्यम स्वर में करना चाहिए। जितनी स्पष्टता आपसे हो पाए उतनी स्पष्टता के साथ इस पाठ को करिए। मुझे इसका दोस्तों हिंदी में वर्णन याद नहीं है, मैं आपको वो देख के बता देती। तो दोस्तों हिंदी में वर्णन इस तरह से है। शिवजी बोले, देवी सुनो, मैं उत्तम कुंजिका स्त्रोत का उपदेश करूंगा, जिस मंत्र के प्रभाव से देवी का जप पाठ सफल होता है। कवच, अर्गला, कीलक, रहस्य, सूक्त, ध्यान, न्यास, यहाँ तक कि अर्चन भी आवश्यक नहीं है। केवल कुंजिका के पाठ से दुर्गा पाठ के फल की प्राप्ति होती है। अत्यंत गुप्त और देवों के लिए भी दुर्लभ है। हे पार्वती, इसे स्वयोनि की भांति प्रयत्नपूर्वक गुप्त रखना चाहिए। यह उत्तम कुंजिका स्त्रोत केवल पाठ के द्वारा मारण, मोहन, वशीकरण, स्तंभन और उच्चाटन आदि उद्देश्यों को सिद्ध करता है। फिर दोस्तों जो मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम ग्लौ हूं क्लीं जूं सः ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ज्वल हंग लंग संग छंग फट स्वाहा, वो वैसे ही है। इस मंत्र का जप करने से यह बीज मंत्रों के द्वारा प्रयुक्त है, तो इसमें आपका जो जप करने का फल होता है वो इसी मंत्र से आता है। हे रुद्र स्वरूपिणी तुम्हें नमस्कार है। हे मधु दैत्य को मारने वाली तुम्हें नमस्कार है। हे कैटभ विनाशिनी को नमस्कार। महिषासुर को मारने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है। शुंभ का हनन करने वाली और निशुंभ को मारने वाली तुम्हें नमस्कार है। हे महादेवी मेरे जप को जागृत और सिद्ध करो। इंकार के रूप में सृष्टि का स्वरूप हो, हिंग के रूप में सृष्टि पालन करने वाली और क्लिंग के रूप में काम रूपिणी का तथा बीज रूपिणी देवी हो, तुम्हें नमस्कार है। चामुंडा के रूप में चंड विनाशिनी और येंकार के रूप में तुम वर देने वाली हो। विच्चे के रूप में तुम नित्य ही अभय देती हो। तुम इस मंत्र का स्वरूप हो। धाम धीम धूम के रूप में धुर्जटी शिव की तुम पत्नी हो। वाम वीम वूम के रूप में तुम वाणी की अधीश्वरी हो। क्राम क्रीम क्रूम के रूप में कालिका देवी, शांग शिंग शूम के रूप में मेरा कल्याण करो। Who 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 हुंकार स्वरूपिणी, जम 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 नाशिनी, भ्राम भ्रीम भ्रूम के रूप में हे कल्याणकारिणी भैरवी भवानी तुम्हें बारंबार प्रणाम। अंग कंग चंग टंग तंग पंग यंग शंग विंग दुंग इंग विंग हंछंग दिजाग्रम दिजाग्रम, इन सबको तोड़ और दीप्त करो स्वाहा स्वाहा। पाम पीम पूम के रूप में तुम पार्वती पूर्णा हो। खांग किंग खूम के रूप में तुम खेचरी आकाश में चरण करने वाली खेचरी मुद्रा हो। सांग सिंह सूम सब स्वरूपिणी सप्तशती देवी के मंत्र को मेरे लिए सिद्ध करो। यह कुंजिका स्त्रोत मंत्र को जगाने के लिए इसे भक्तिहीन पुरुषों को नहीं देना चाहिए। हे पार्वती इसे गुप्त रखो। हे देवी, जो बिना कुंजिका के सप्तशती का पाठ करता है उसे उसी प्रकार सिद्धि नहीं मिलती जिस प्रकार वन में रोना निरर्थक है। इस प्रकार श्री रुद्रा रुद्रयामल के गौरी तंत्र में शिव पार्वती संवाद में सिद्ध कुंजिका स्त्रोत संपूर्ण हुआ। तो दोस्तों, इस प्रकार के महान शक्तिशाली इस पाठ को करने से आपके जीवन के हर तरह के कष्ट दूर हो सकते हैं। पर आपको दोस्तों जैसे नवदुर्गा में समय नहीं रहता तो आप सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का कम से कम आप 11 बार पाठ करिए। जो मैंने अभी आपको पढ़ के बताया इसे आप 11 बार पढ़िए। और इसके बाद जो बीच में मंत्र था ओम इंग ह्रीं क्रीम वाला, उस मंत्र का आप एक माला जाप करिए प्रतिदिन। दोस्तों ये एक तरह से हमारी माता रानी से जो हम प्रार्थना करते हैं, ये प्रार्थना करने का तरीका है। इस प्रार्थना को करने से हम हमें मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है, हमारे कार्यों में सिद्धि होती है, विघ्न बाधाओं का नाश होता है। तो दोस्तों सिद्ध कुंजिका स्त्रोत बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको पाठ किस तरह से करना चाहिए, किस संख्या में। अब जैसे अगर जीवन में दोस्तों अभी आप navratri तो चल ही रही है, navratri के बगैर भी अगर जैसे कभी कोई आपका कार्य सिद्ध नहीं हो रहा है, बहुत अड़चनें आ रही हैं, कई बार होता है कि हमें कोई परेशान कर रहा है, कई कई तरह की आपके जीवन में समस्याएं आ जाती हैं, तो इसको सिद्ध करने का एक और तरीका है। जैसे ये जो मैंने पाठ अभी आपको पढ़ के बताया, आप माता रानी से विनती करिए कि माता रानी आप मेरे पाठ को सिद्ध करिए। अब जैसे लड़कियां हैं, ये टोटल 43 डेज़ का जो मैं आपको ये दूसरा उपाय बता रही हूँ। पहला जो मैंने आपको 11 बार करने के लिए बताया है वो navratri के लिए है। अब दोस्तों आपके जो कार्यों में रुकावट आ जाती है तो आप इसको कैसे सिद्ध करें? आप क्या करिए, अपने घर में माता रानी के सामने उनसे प्रार्थना करिए कि हे माता रानी, हमारे जीवन में जो भी संकट आए हैं उनका नाश करें। आप इसका पाठ करिए। पहले दिन आपको टोटल ये कितने दिन करना है? 43 43 यानी तिरालीस दिन करना है। तो आपको 43 डेज़ लड़कियाँ इसमें जैसे वो पूछेंगे मुझसे बीच में अगर अशुद्धि का समय आ जाएगा तो उस समय को छोड़ के कंटिन्यूएशन में आप काउंट करिएगा कि जैसे 30 दिन के बाद इकतीसवां दिन कब आता है, तो आप इसे कंटिन्यू कर लिए, सिर्फ उस सात दिनों को आप छोड़ दीजिएगा बीच में। तो आप पहले दिन इसका एक बार पाठ करेंगे। समझिए दोस्तों, यहाँ पे पहले दिन आपको कितना बोलना है? एक बार। फिर दूसरे दिन आपको इसे दो बार बोलना है। तीसरे दिन आप जब पढ़ेंगे तीन बार बोलिए। एक ही समय पे आप सिर्फ माता रानी के सामने इसको सिद्ध करिए। फिर चौथे दिन चार बार बोलिए, पाँचवें दिन पाँच बार बोलिए। तो इसी तरह से दोस्तों जैसे जैसे दिन बढ़ते जाएंगे हमारी पढ़ने की काउंटिंग बढ़ेगी। पहले दिन पे कितना बार पढ़ना है? एक बार पढ़ना है। दूसरे दिन में दो बार पढ़ना है। एक ही पार्ट को हम रिपीटेटिव पढ़ते हैं। और ऐसे ही जब डे फोर्टी आ जाएगा तो चालीसवें दिन पे आप इस पार्ट को कितनी बार पढ़ेंगे? चालीस बार। और जब डे फोर्टी थ्री आ जाएगा तब आप इसको तिरालीसवें दिन पर तिरालीस बार पढ़ेंगे। तो ये जो पाठ होता है ये सिद्ध हो जाता है। आपके कार्यों में जो बाधाएं आ रही हैं वो बाधाओं का नाश होता है। दोस्तों हर चीज़ का केवल अच्छे के लिए उपयोग करिए। माता रानी आपके साथ हमेशा रहती हैं। तो दुर्गा सप्तशती के सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का अपने कार्य सिद्धि के लिए, माता रानी को प्रसन्न करने के लिए आप कैसे प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। आप माता रानी पे जितनी आस्था बना के रखेंगे वो उतना ही आपको उसका परिणाम देती हैं। ये पूरी जो सृष्टि है, चर अचर जितनी भी यहाँ पे चीज़ें हैं, ये सब महामाया माता रानी के द्वारा ही बनाई हुई हैं और हम कहीं ना कहीं उन्हीं चीज़ों में उलझ जाते हैं और वही संकट हमें जीवन में बहुत ही कष्ट देते हैं। तो जब आप इस पाठ को भक्ति भाव के सामने रखते हैं और माता रानी से प्रार्थना करते हैं अपने कार्यों के लिए तो वो कार्य ज़रूर सिद्ध होते हैं। तो दोस्तों तिरालीस दिन में आप इस पाठ को सिद्ध करिए, नियमित एक बार पाठ करिए। एक बार जब कोई भी दोस्तों पाठ सिद्ध हो जाता है तो उसको सिद्ध करने के बाद आप नियमित उसका एक बार पाठ करिए, वो उसी तरह से चलता रहता है। और फिर आपको जब कभी लगता है कि अब पाठ का असर कम हो गया है, ये वैसे ही दोस्तों जैसे अब आपने एक बार दवाई खा ली, अभी आपकी तबीयत ठीक है, फिर आप नियमित अपनी रूटीन दिनचर्या कर रहे हैं, पर कभी-कभी क्या होता है हमारे ग्रहों के इफेक्ट आ जाते हैं, नेगेटिव इफेक्ट आ जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं लाइफ में। तो फिर अगर आपको नेगेटिविटी फील होती है, आपको लगता है नहीं मेरे काम नहीं बन रहे, मुझे फिर ज़रूरत है, तो आप फिर इस पार्ट को रिवाइव कर सकते हैं। तो इस तरह से ये एक रेमेडी है, ये एक उपचार है, माता रानी का आशीर्वाद है जो आप सबके लिए काम में आएगा। उम्मीद करती हूँ दोस्तों दुर्गा सप्तशती के सिद्ध कुंजिका स्त्रोत के बारे में आज जो मैंने आपको जानकारी दी है ये आपको अच्छी लगी होगी। और सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ कैसे करना बहुत फलदायी होता है और माता रानी का आशीर्वाद पक्का आपको मिलता है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके मुझे बताइए और मेरे सभी वीडियो देखने के लिए कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिएगा और मेरे साथ इसी तरह बने रहिए। तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते, जय माता रानी फ्रेंड्स।